नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपकी जिन्दगी खत्म करना चाहता है इस नाम का इंशान इस नाम का व्यक्ति जिया दोसों हमारी इस बात को बिल्कुल भी बुरा मत मानिएगा बिल्कुल भी तकलिफ मानिएगा जिया दोसों कि दोसों हम की दिलको ठेश नहीं पहुंचा रहे आपके जिवनकाल की आपको शचाय बता रहे हैं ताकि दोस्तों आप भल्ष से वेक्तियों के समुद् Curtis के अपने जुनकाल में आप तरक्की कर सके जियां दोस्तों अलांकि पिछले कई शारी वीडियो में आपको बहुत शारे इनके बारें बात किये हैं कि दोस्तों फिर भी वह उड़न के शहें कहमें आते हैं कि हम हमारे जुनकाल में चल रही है तो दोस्तों हम आप शुबिक के शारिफ शवालों का जवाब आज की वीडियो में देने वाले हैं कि आखिर हुआ कौन सा व्यक्ति है जो कि आपके जान के पीछे पड़े हैं आपको इस दुनिया शेह हटा देना चाहता है वह चाहता है कि कब आप यहां चले जाए और वह आपके जगह पर राज करें वह शुक्त से दिये दोस्तों हम आप शुबिक को बिता दें कि जब भी आप पने जुनकाल में आगे बढ़ते हैं जब अपने जुनकाल में आप खुश होते हैं तो दोस्तों इस वेक्ति को आपकी खुशी देखी नहीं जाती इसी कारण दोस्तों यह आपको जान से मर देना चाहता है जी दोस्तों हम आप शुबिक को पिता दें कि एशे वेक्ति से आप हो जाएं श्रावधान जी आने वाली शमे में यह आपके लिए बहुत ही खत्रनाक शावित हो शकता है और दोस्तों शब से जानने कराली बात यहां कि दोस्तों यह कोई गैर व्यक्ति नहीं है जो आपको नहीं जानता है जो यह आपके अपने लोग ग्यएं जिने आप अच्छी तर्किषत जांते हैं जिनके पास आफ बताइस हैं उनके शाथ हो हांसे खेले हैं 200 ही早 लोग कि आपके विशाठ cash चल करें दोस्टों आप शुबी को बता दें कि जुण काल में आप बहुती कुछ करना चाहती थे दोस्टों जुन काल में बहुत जादा आगे तक जाना चाहते हैं लेकिन दोस्टों शूयक्ति की है कोई कोई शंक्रट आप की जुनकाल में आही जाता है जिनके वज़ेशी दोस्तों आपकी खुश्खबरी दुखों में तबदिल हो जाती है दुखों में बदल जाती है जिसे दोस्तों आपको बहुत यह नुक्षान होता है और दोस्तों आप अंदर यह अंदर यह सोच में पड़ जाते हैं कि हमारा किश्मत ही खराब है हमारा कार ही नहीं बंदा है दोस्तों हम आप शुपी को बता दें कि आपकी किश्मत खराब नहीं है आप जितने अच्छे कर्म रखते हैं दोस्तों आपका किश्मत भी उतना ही अच्छा है लेकिन दोस्तों आपको एक और एश्रा कर्म करना होगा कि दोस तब धूसरु Dawson के शारी खुश्यों को प्राप्त कर पाएंगे जैसा आप मको बताते हैं कि आज वीडियो में हम आपको वैक्ट्री नाम के बार में बताएगे शाधि के वैक्टि के निकाल सी निकाल इसके बारे में बताइङे शाती दोसों कौन सी उपाय को आपको करना है ताकि दोस्तों दोबारा यहाया कि आप जुन पángस्ट में दस तख देही ना स्के दोस्तों आपके जवन की शारी शमस्याओं का शारी प्रश्णों का ये श्रमिल में उत्तर मिलनेget निकाल कर आज के वीडियो को दोस्तों उन्त तक देखी दीजेगा दोस्तों आप शिवी को दावी के शाथ बता शकते हैं कि जो इस वीडियो में हम बातें बताने वाले हैं वह एक परशन चटी होंगी और दोस्तों इस व्यक्ति का नाम शुनकर आपके भी होश उट दोस्तों उटता नहीं और अगर उट जाए तो दोस्तों वह विश्वास दोबारा जूटता नहीं है जे दोस्तों और यहाबार शत्ति भी है कि दोस्तों बगवान श्री किष्ण ने यहाबात कई है कि जो भी हमारे जुनकाल में दुश्मन होते हैं जो भी हमारे जुनकाल करते हैं जो भी हमाल काल में हमें खुश ने देखना चाहते हैं 200 येख्तियों से पीछा छुड़ा ही लेना अच्छा होता है याँ माप जय? और अच्छा बन जाए लोगों की नजरों में लेकिन लोगों पर दो, बड़ा बर बेवखूपी हो विडियो को अंत तक देखिएगा उस्य पहले दोस्व जो भी महामली हर्मान जी के सच्चे भक्त हैं श्रीराम जी के सच्चे भक्त हैं दोस्वेडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और कमेंट बॉक्ष में सच्चे मन से जय हनुमान जय श्री राम ज़रू लिखेगा दोस्तों आप शबिक के दुखों कांत कर देंगे उनकाल में प्रिश्यानियां कभी आएंगी नहीं और शिराम और महावली हरुमान जी का श्री मश्रीवाद आप शबी को प्राप्त होगा जिए दोस्तों के श्राइब करते ही हम आप शबी को बता दें कि पिछले कई शमयों जो आपके करीब लोग थे, वही आज के जवाने में आपके जान के दुश्वन बन चुके हैं, अजियां दोस्तों, हम आप शिवी को बता दें, कि यह वही लोग है, जिन के लिए आपने अपने जिवन की शारी खुशियां, उनके उपर निशावर कर दिया था, और दोस्तों यही लोग, आज आपकी कुशी देखना नहीं शाते, जब आप कुश होते हैं, तो दोस्तों इनके अंदर जलन महशूज होने लगती है, दोस्तों, किशी ने बहुत खुब कहा है, कि जूट कहते हैं लोग, कि हम शब मिट्टी के बने होते हैं, मैं शेक कई अपनों शिवा देखने को मिल रहा है, जिया दोस्तों, और यहां आपको एक चीज का ध्यान देना है, कि दोस्तों, अब आप अपने जुनकाल में जो भी करेंगे, समल कर करें, कि दोस्तों, अब आपको अपने जुनकाल में शमलना बहुत ज़्यदा जरूरी हो गया है, जिया दोस्तों, जो आप पहले गलतियां करते थे उन्हें अब आपको नहीं दोराने हैं यानि कि दोस्तों किसी की मीठी मीठी बातों पर आपको अब बिल्कुल भी नहीं आना है किसी भी इंसान के चेहरे पर आपको नहीं जाना क्योंकि दोस्तों चेहरे से बड़ा नकाब और कोई नहीं हो लोग आपके शामने अच्छाई का दिखावा करते हैं और अच्छाई करना का पहन कर आप शे मीठी मीठी दो-चार बातें कर लेते हैं और जब आप शे काम निकल जाता है तो दोस्तों वे आपको लात मार देते हैं दोस्तों कमेंट करके आप मैं जरूर बताए कि जो भी मैं बाते बोल रहा हूँ कि आ दोस्तों यह आपकी जुनकालमी फिलाल नहीं हो रहा है इसलिए दोस्तों हम आप शिपिक को एक बात बताना चाहेंगी कि लोग आपके शात तरह-तरह की बाते करेंगी लोग आपको तरह तरह की शलाही भी देंगी लेकिन दोस्टों आप करें वही जिन में आपका हिर्दय जिन में आपका दिल और दिमाग शपोट करा हूँ यानि कि दोस्तों सोच शमज कर ही आप खुद से अब निर ले लें जी यान दोस्तों लोगों की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आपने बहुत यादा गलतियां कर दी है लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बताना चाहेंगे कि अब आप अपने जुनकाल में या गलतियों को बिल्कुल भी ना दो रहाएं जी यान दोस्तों यानि कि दोस्तों आप शबी जोवी भी भेशल लेंगे खुद से ही लेंगे आप किशी लोगों पर विश्वास करना अब जोड़ दें कि दोस्तों इशाक करके आपने पहले भी दोखा खाया है अगर आपको विश्वास करना ही है तो दोस्तों अपने मेहनत पर करें अपने परिश्रम पर भरोशा रखें और दोस्तों अपने इश्वर पर अपने भगवान पर भगवान शुनदेव पर यकीन करें दोस्तों आपकी कर्मों का फ़ल भगवान शिंदेव अवशी देंगे दोस्तों आपको शपलता भी अवश मिलेगी दोस्तों किसी ने शही कहा है कि जिसकी फित्रत हमेशा बदलने की हो वह कभी कीशी का नहीं हो शकता चाहिए वह शमय हो या फिर इंसान हो अकेले बेट कर र कोना भी मौत से कम नहीं जहां पर शवाल भी आपका होगा और जबाब भी आपकी होंगे इसके शादी दोस्तों खुद पर थोड़ी वफा कीजिए और जो आपको दर्द दे उशे दफा कीजिए आप अपने उपर जितना होश के फोकस रखें ध्यान रखें कि दोस्तों खुश करने के चकर में अपने आपको भूल जाते हैं और अंत में वही लोग आपके दिल पर बहुती गहरा दर्द छोड़ जाते हैं बहुती गहरा घाव छोड़ जाते हैं इसलिए दोस्तों में आप शुबीर से बस यही कहेंगी कि कभी भी दूसरों से आपक्षा ना आपको शुबलता जरुरु मिलेगी जे अगोस्व तोस्व आपको बता दे कि पिछले कुछ शालों से इस राशी के जो लोग हैं जो आपके जोन में शबसे ज़्याधा प्रिषान हैं जे दोस्व बरमांड में विश्व में कुल जितनी वी राशिया हैं समस्त राश्यों में आपके ही एक राशी एक लोता एशी है जिनके पिछले कुछ वर्स बहत ज्यादा दुखत बीते हैं और शाय है दोस्टों बहत भी मुश्यूतों का शामना भी आप किये हैं आप में दोस्तों आप लोग को बताना चाहेँगी दोसों यश में जो आपकी गरहों की पस्तिती है वह दर्शार रही है कि आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोस्तों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोस्तों पर दोस्तों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुश्यूपते आने वाली है इनमें आपके ही गलतियां छुपी हुई दिख रही है जिया दोस्तों आपको बताना चाहेंगे क दोस्तों आपका नेचर बहुती शीदा होता है बहुती श्रल्चो भाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट नहीं रहता है। दोस्तों कभी किशी को लेकर आप बुरा नहीं सोचते ना ही किसी को निचा गिराने के बारे में सोचते हैं और दोस्तों ना ही किसी को पीजी ढखलने के बारे में भी सोचते हैं प्रदू दोसों इतने शीदे इतने अच्छी होने की बावजुद भी इस राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोसों लोग आपके भोले पन का फायदा उठा कर अपने जादों में आपको फशा रहे हैं यह कहें दोसों तांतरिक क्रिया में आपको फशा रहे हैं यानि कि दोसों आपको बता दें कुछ लोग अपने बातों से ही कुछ इससे जादू करते हैं कि दोसों आप उनके जाल में फंसते जाते हैं जिया दोस्तों और शी के चलते आपके जुनकाल में शंकुटनों का आपको श्वमना करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जोर में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात बारा बजे शे जियां दोस्तों पूरा शुन लिजिए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात 12 बुजिशे आपको अपने बातों के जादू में फ़शाने वाले हैं यह कहें बातों के शितांत्रिक किर्या होगी जैसे आप उनके जाल में फ़शने वाले हैं और दो जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जीवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराएं जैसे दोस्तों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जैसे दोस्तों चाहे आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जीवन में तीन ग जया दोसों इस रहाषी के जाहतक शब्वी को अपना मनते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखती हैं आप लोग सोचते हैं कि शब्वी का विकास एक साहत होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्दगी में even इते Are रहकर जहलने चाहिए जिया दोस्तों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपके विप्रित होती है जिया दोस्तों आपको बता दें आप हमेशा अपने शातियों का अपने मित्रों अपने रिस्तेदारों का भला चाहते हैं परिवारों का भला चाहते हैं उनकी मुशिप्तों में आप समिल रहते हैं उनके मुशीवतों को भी आप अपने शर ले लिए प्रन्थु दोस्थूं वह लोग केवल केवल आपकी भोलेपन का फायदा उठाते हैं जिहां दोसथूं आपको बता दें कि जब भी आपके उपर मुश्वत आती है तो दोस्तों आप देखते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोस्तों शब दुम दबा कर आपके पास ये भाग जाते हैं ये दोस्तों गर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो तो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा ये दोस्तो कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्यवतों को आपने बांटा है प्रणदु दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्यवतों का शामना अ आज ये ही आप इनको करना बंद कर दें जिया दोस्वं आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएंगे अगर दोस्वं आप गलती करते रहेंगे तो दोस्वं आपका दुख आपको ही मिलेगा किसी और इंशान को नहीं मिलेगा आपको अपना दुख श्वेंग ही जहलना आप जीवन से जुड़े शबसे बड़े महत्मुन बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्वं यह बात को आपको धियान वे रखना चाहिए कि जिस भी इंसान से मिले चाहे आपसे बार-बार मिले हो या पिर बहुत सालों के बात एक बार मिले हो लेकिन दोस्वं आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए आप अपने जीवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिल्कुल भी शेयर ना करें कि दोस्वं ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही भले आप शेयर मिलते हैं लेकिन दोस्वं आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर रहत से ज़्यादा भरवशाद ना करें क्यों दोस्वं वर्तमान श्मय में पेशा ही सब कुछ है जें दोस्वं बात कड़ भी है लेकिन दोस्वं इस बात पर सच्चाई भी है जें दोस्वं आपको बता दें कि आज की दौर में पेश्यों को लेकर किसी का भी नियत बिग वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जूनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको इसे बातों में पहचाना चाहते हैं तो दोस्तों इसे व्यक्ति की आप पहचान करें और ढूंड ढूंड कर उनसे अपना शम्मन तोड़ दे चैन दोस्तों और दोस्तों उनसे बात भी करना आप बंद कर दे येशे दोस्तों आपकी जो मुशिबते हैं दिन पर दिन घटते जाएंगी क्योंक दोस्तों अगर आप अपने जूनकाल मीने रहने देंगे तो दोस्तों दिन पर दिन आपकी जो मुश्यूबत है उनमें बिर्दी होती जाएंगी और दोस्तों आपको इसकी भनक तक नहीं लगेंगी क्यों दोस्तों आप इन्हें सचे मित्र मानते हैं आप एशे दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए दोसम आप शुपी को बता दें कि अप उन्हीं नामों पर यकीन किजिएगा जिन पर दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा शक रहता हो जो आपको पहले कई बार दोका दे चुके होंगे या पिर कभी दुखा देने का प्रयाश्च के होंगे दोस्तों वहीं आपका सबसे बड G M N O A B R L D दोस्तों जो नाम के पहले अक्षर है दोस्तों इस नाम का व्यक्ति आपके जुनकाल में हैं आपके शंप में हैं और किसी पर आपको अगर शक हो रहा है तो दोस्तों यहीं इंशान आपकी जुनकाल में शब से बड़ा शत्रू हो शकता है बस दोस्तों आपको करना क्या है यह व्यक्तियों के लिए आपको कुछ महत्मन उपायों को भी करना चाहिए जेदोस्तों आप शेवी को बता दें कि आप अपनी जुनकाल में हनुमान जी के मंतरी में शनी वार्या फिर मंगलवार की दिन एक पान का बीड़ा लिकर जाए और खत्म कर दीजिए हमारे जुनकाल में जो भी हम भूल हो गई हमें शमा किर दीजिए हमें अपने शरण में लिजिए हे शंकट मोचन किरपानी धान दोस्तों आप शबी की जुनकाल में यह उपाई बहुत ही कारगर्शित होंगी शबी शत्रूश आपको महामली हनुमान जी तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज कोई है वीडियो आप शबी को पुशन आया है पुशन आये तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और शादियो और शबी जनकारे के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब